हलो एब्रीवन तो आप लोग सोच रहे होंगे कि आज हारले वाला यामहा में क्या कर रहा है तो बाई लोग बात ऐसी है कि आज हम आप लोगों के लिए एक सर्प्राइस रखा था जो आज हम यहां पर आपको दिखाने आया हैं रिवील करेंगे उसको वह रिवील इस तरह हो होगा क्योंकि जो आप अभी सिनेमाटिक्स देखोगे वह उसी चीज का है जो कि स्मोकी फिल्स फैमिली में एंटर हो रही है वह आप अभी चेक करो हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है झाल झाल तो फाइनली अपनी आर वन फाइव एम आ चुकी है अपने स्मोकी वील एक हमारी बेबी छोटी और क्या पता हूं यार अपनी इस सेग्मेंट में यह अगर देखा जाए तो इसको मैं सूपर बाइक का दरजा दूंगा में और रकेश इसको यहां लेके आए है अभी चौकी चौरा क्यूंकि हमने इसकी पूजा कराई है कालिदार मंदिर से थैंक्स टू यामाहा की उसने इसमें ट्रैक्शन कंट्रोल दिया है तो भाई साब हमारी रोड जो है ना खासकर यह चौकी चौरा वाली रोड इस पे जो कर्व्स हैं जो लीन्स हैं वैसे तो मैं करता नहीं हूं लेकिन आज मेरे को इस बाइक पे इस बाइक ने मजबूर क कंट्रोल के बार में तार हो और जो इसकी जो सौंड है नो डाउट इतनी स्मूथ है इतना रिफाइन कर दिया एंजन यामाहा ने एस कंपेर टू ओल्डर वन अगर फिफ्टी की सेग्मेंट देखी जाए तो दो लाग तेरा हजार पे कि यह हमें पड़ी है बाइक बाइस दो तेरा में आज के टाइम पे इतने सारे फीचर नहीं मिलते बात कर रहे हैं तो दूसरे फीचर के और चलते हैं जो इसको प्रीमियम सेग्मेंट में इंट्रोड्यूज कर रही है वह है फिक शिफ्टर क्लच लेश शिफ्टिंग अफ गेर्स मतलब कि आपको क्लच की बाई रेव में चला रहे हो तो स्पीड के अगर देखा जाए जब बंदा हाई स्पीड में होता है तो क्लच यूज करने से इसकी पावर ड्रॉप होती है और क्या होता है इसमें यह फंक्शन दिया गया है यह बड़ी-बड़ी सूपर मैक्स में होता बाई तो इसमें दिय तो बाई देखो यह डियारल देखो ऐसे लगता है को घूर रहा हमें और बाई सहाब देखो यह डियारल और जैसे हम इसको स्टार्ट करते हैं जो इसका डिजाइन दिया गया है अग्रेसिव लुक्स है और मैं कहा रहा हूं कि वी थ्री के मुकाबले वी फॉर इंडर ने बिलकुल ही चेंज कर दिया है और एक नंबर बाई का यार स्पोर्ट बाई का दो लाग तेरा हजार में आपको वन फिफ्टी सेगमेंट में इस के दो फीचर जो पता है है में डाट इस कुछिफ्टर एंड ट्रैक्शन कंट्रोल अब आते हम तीसरे पॉइंट पे इसमें दिया गया है अपसाइड डाउन फॉक और जो की प्रीमियम बाइक में आती है और आप इसको क्लोज देखें और जो कलर है इसका क्या कंबिनेशन है हर V4 और R15 M में आपको गोल्डन फॉक्स मिलेंगे जो की एक प्रीमियम सेग्मेंट दे रहा है कोई दूर से पहिचान नहीं सकता अगर यामा का लोगों चुपा दो और R15 M चुपा दो तो डेफिनेटली सब बोलेंगे कि कौन से सूपर भाइक आई है तो अब बात करते नियुल अबैस के साथ और जो पीछे रियर है वो है 220 mm ड्यूल एबीस के साथ जो आपको एक सेक्योर राइट प्रवाइड करती है आपकी जो ब्रेकिंग सिस्टेम में एकदम सेक्योर हो जाती है दो लाग तेरा हजार में में अच्छी सेक्योरेटी भी मिल रही है लुक्स भी मिल रही है और अभी तक हमने इस पर थोड़ी ही राइट की है फूल थ्रॉटल भी दिया है अब ही तक हमें ये दे रही है 47 की अभी इन फ्यूचर हम राइट्स पर जाएंगे तो हमें पता चलेगा कि इतनी remain और कि पावर फूल है यहां देखो इसमें जो इंजन किल बटन दिया है यह बिल्कुल एक समझ गे ना प्रिमियूम क्वालिटी हाई सूपर बाइक में दिया जाता है हारले में भी मैक्सिमम यही दी जाती है बड़ी-बड़ी बाइक में तो यह उपर किल सिच हो गया यह रन करने के लिए और जहा आ जाए तो इसकी जो पेट्रोल की टेंक ही है उसको उसकी शेफ फोरी अच्छी की गई है और थोड़ा सा बिठा दिया गया है ऐस कंपेर टो वी-3 इसमें आपको मिल जाएगा यामाहा मोटर साइकल कनेक्ट जो की हल्प करता है आपके डिस्प्ले में जो शो करता है आपक यह मुबाइल के साथ किनेक्ट हो जाएगा बेसिकली एक एप है तो यह आपकी इंकमिंग एंविसकाल एसमेंस इमेल की नोटिफिकेशन जो आपको दिखा देगा इवन की फोन का बैटरी स्टेटस जो है वो भी आपको दिखा देगा इसका यामाहा का है यह एप है फोन मे उस एप में आप अपनी बाइक की लास्ट लोकेशन भी ट्रैक कर सकते हैं और देन आपकी बाइक की एफिशेंसी फ्यूल एफिशेंसी भी चेक कर सकते हैं वाइक में बता हो बच्चे की जान लोगे क्या 2,00 रुबे में बहुत कुछ है फुली लोड़ीड है और आप लोक है अब लास्ट बात करते हैं इसकी इंजिन की क्योंकि फीचर तो हमने बता दिया आपको तो इंजिन की बात की जाए तो इंजिन आपको पता ही है इसका 155 cc होता है तो इस बार इनका फाई इंजिन है जो लिक्विड कूल इंजिन है और काफी रिफाइन गया गया है पहले आज कंपेर टू वी 3 करेंगे ही क्योंकि अप्ग्रेड हुआ है मॉडल जो की 18.4 ps की पावर है जो की एनफ है यार बहुत होता है इस सेग्मेंट में बाइक देखने के लिए और इसका लोगो भी अभी इन्होंने 3D में दिया है विचिस गूट और मैं एक चीज़ बताना बूल गया है इसमें hazard light का option जो है pre-loaded है यह देखिए यह चल रहे है hazard light सारे चल रहे है नोटिफिकेशन भी यहां पर आ रही है तो देखा जाए तो fully loaded bike है भाई अभी तो हमने बाइक निकाली है और इसकी पूजा बगारा कराई है अभी थोड़ी से चलाई है आई थिंक 50- 60 km हमें इसको ride किया है तो फिलाल इब इसको हम rides में लेके जाएंगे तो फिर हमें इस bike का पूरा पदार चल जाएगा तो वह हम जब भी ride जाते हैं उसमें discuss कर लिया करेंगे तो भाई साब मज़ेदार एक number of bike है और congratulations to our smokey wheel stream, congratulations to Rukhakesh, congratulations me also आप सब viewers को आप सब जितनी भी मा अब इसका नाम करन हमने किया नहीं है इसका नाम करन हम जल्दी करेंगे थैंक्स वरूम यामाहा का शोरूम है काफी अच्छे से उन्होंने हमारे जो बड़े ही short notice पे बड़े ही short notice में यह हमें provide किया और जो की हमारा color जो हमें पसंद था silver color का यह वाला M उन्होंने हमें एक दिन में ही delivery provide कर दिया जिसको R15 M ले नहीं है वो प्लीज वहाँ जाके contact करें उनसे हमारा जो बहिया का number है वरूम बहिया का वो मैं description में डाल रहा हूं तो बस यही था आज के दिन हमारी bumble भी तो घर पे है इसका नाम सोचेंगे क्या घाल सकता हूं जए एक दिया रहा हूं पुछाहँ